नमस्कार, आज हम इस वीडियो में HP TET के रिलेटेड साइकोलॉजी के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये जो क्वेश्चन होंगे ये आपके आने वाले HP TET, HP commission, HP PGT exam, C TET सभी एग्जाम में ये प्रश्न हेल्पफुल साबित होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो के आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहे और आपके लिए और बड़ी कंटेंट लेके आऊँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन है कि शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए कि इसमें क्या पूछा गया है कि शिक्षा का क्या उद्देश्य होना चाहिए। ऑप्शन ए, विद्यार्थियों में व्यावसायिक कुशलता का विकास करना। ऑप्शन बी, विद्यार्थियों में सामाजिक जागरूकता का विकास करना। ऑप्शन सी, विद्यार्थियों को परीक्षा के लिए तैयार करना, या ऑप्शन डी, व्यवहारिक जीवन के लिए विद्यार्थी को तैयार करना। तो मतलब शिक्षा का मेन जो उद्देश्य है वो है आपका व्यवहारिक जीवन के लिए विद्यार्थी को तैयार करना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वर्तमान शिक्षा व्यक्ति को जीवन से अलग करती है क्योंकि ऑप्शन वन क्या बताया गया है कि ये जीवन का समग्र भाग नहीं है। ऑप्शन टू के कहता है कि ये व्यक्ति को दाना पानी देने में असमर्थ है। ऑप्शन थ्री के कहता है कि ये व्यक्ति को नौकरी देने में असमर्थ है। ऑप्शन फोर के कहता है कि ये व्यक्ति की मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं करती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन वन, ये जीवन का समग्र भाग नहीं है। कि इसमें क्या बताया गया है कि वर्तमान शिक्षा जो है वो व्यक्ति के जीवन से अलग करती है क्योंकि ये जीवन का समग्र भाग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि महात्मा गांधी द्वारा चलाई गई शिक्षा की प्रणाली जानी जाती है। ऑप्शन वन के कहता है कि बुनियादी शिक्षा प्रणाली, ऑप्शन दो के कहता है कि व्यावसायिक शिक्षा प्रणाली, ऑप्शन तीन के कहता है कि बाल केंद्रित शिक्षा प्रणाली, या ऑप्शन डी हस्तकला शिक्षा प्रणाली। जो आपके महात्मा गांधी द्वारा चलाई गई शिक्षा की प्रणाली जो जो थी वो थी आपकी बुनियादी शिक्षा प्रणाली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि राष्ट्रीय शिक्षण नीति 1986 के अनुसार शिक्षा पर निवेश कुल राष्ट्रीय उत्पादन का प्रतिशत होना चाहिए। ऑप्शन वन छः परसेंट, ऑप्शन बी दस परसेंट, ऑप्शन थ्री के कहता है फोर परसेंट, या ऑप्शन फोर थ्री परसेंट। जो आपका राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के अनुसार शिक्षा पर निवेश कुल राष्ट्रीय उत्पादन जो प्रतिशत होना चाहिए वो आपका छः प्रतिशत होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन वन छः परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों की राष्ट्रीय दृष्टि बाधितार्थ संस्था एन आई बी एच स्थित है, तो ये आपका देहरादून में स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन थ्री देहरादून में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी आपकी नाइनटीन सिक्सटी वन में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन वन। जो आपकी राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना जो की गई थी वो आपकी नाइनटीन सिक्सटी वन में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा अंग शिक्षा से, से संबंधित है? तो ये है आपका यूनेस्को, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि फ्रो फ्रोबेल का शिक्षा में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसे विकसित करने में रहता था? तो ये था आपका किंडरगार्टन का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास की बुनियादी शिक्षा योजना का लक्ष्य ये है कि ये आपका मनुष्य के आधारभूत जरूरतों को शिक्षा द्वारा पूर्ण करना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत में स्कूल शिक्षा के लिए पाठ्यक्रम से संबंधित मामलों के लिए शीर्ष संस्था कौन सी है? तो ये आपकी एनसीईआरटी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन वन एनसीईआरटी। जो आपके भारत में स्कूल शिक्षा के लिए पाठ्यक्रम जो आ, मामले जो होते हैं वो जो शीर्ष संस्थान जो है वो आपकी एनसीईआरटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शिक्षा मनोवैज्ञानिक है, शिक्षा मनोविज्ञान एक व्यवहारिक विज्ञान है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन दो व्यवहारिक जीवन विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा मनोविज्ञान की प्रगति है? ऑप्शन है कला, ऑप्शन दो विज्ञान, ऑप्शन थ्री विद्यात्मक विज्ञान या ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। जो आपकी शिक्षा मनोविज्ञान की जो प्रगति जो है वो आपकी विद्यात्मक विज्ञान है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन थ्री विद्यात्मक विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है? तो ये आपका प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन फोर प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्न में से कौन सा मापन सबसे निम्न स्तर का मापन है? तो ये आपका नाभिकीय पैमाना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन थ्री नाभिकीय पैमाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्न में से कौन सा प्रसरण का माप नहीं है? तो ये आपका बहुलक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन दो बहुलक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्न में से किसका सही मिलान नहीं है? तो ये आपका संरचनात्मक जो है वो आपका जॉन बी बी वाटसन नहीं, नहीं दिया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि मनोविज्ञान निम्न का विज्ञान है, तो जो आपका मनोविज्ञान जो है वो आपका व्यवहारिक का विज्ञान है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि लोगस का अर्थ है ज्ञान तथा साइक का अर्थ है आत्मा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए आत्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि शैक्षणिक मनोविज्ञान का सरोकार निम्न में के साथ है, तो ये आपका सीखने वाला सिखाने की प्रक्रिया और सीखने की परिस्थिति, ये सभी जो हैं वो आपकी शैक्षणिक मनोविज्ञान का सरोकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि मनोविज्ञान की सबसे पुरानी पद्धति है, जो आपकी मनोवैज्ञानिक जो की सबसे पुरानी पद्धति जो है वो आ, आपकी आत्मनिरीक्षण है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन वन आत्मनिरीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि शिक्षा मनोविज्ञान एक विज्ञान है, जो आपका शिक्षा मनोविज्ञान जो है वो मानव व्यवहार का मनोविज्ञान है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि किसका अभिप्राय अपने व्यवहार को नियंत्रण करने से है? आत्म नियंत्रण, आत्म अनुदेश, आत्म प्रबल या ऑप्शन फोर आत्म अभिव्यक्ति। जो आपका आत्म नियंत्रण जो है वो व्यवहार को नियंत्रण करने से है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन वन आत्म नियंत्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि असामान्य मनोविज्ञान के आधुनिक युग के जनक कौन थे? तो ये आपके सिगमंड फ्रायड हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन दो सिगमंड फ्रायड। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन अध्यापक को इसलिए करना चाहिए क्योंकि।